C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा साथ की उर्दू की पाठ्ठे पुस्तक अपनी जबान के एक पाठ पर आधारित कारेक्रम बी अम्मा भारत की आजादी की लड़ाई में खिलाफत आंदोलन की शुरुवात करने वाले अली ब्रदर्स यानि मौलाना मौहम्मद अली जोहर और मौलाना शौकत अली की मां मौतरमा बी अम्मा देश भक्ती की एक अनूठी मिसाल है उनी पर आधारित है ये कारेक्रम बी अम्मा हिंदुस्तान की आजादी की जिद्दो जहत में मर्दों के साथ और्टों ने भी बराबर का हिस्सा लिया मौलाना मौहम्मद अली जोहर और मौलाना शौकत अली की वालिदा मौतरमा बी अम्मा का नाम इस सिलसले में मिसाल के तोर पर लिया जा सकता है बी अम्मा की विलादत 1852 में हुई थी उनके वालिक का नाम मुजफर अली था उनका तालुक रईसों और मनसबदारों के खानदान से था ये खानदान अम्रोहा का रहने वाला था 1857 में इस खानदान ने तै किया कि अगर देली और मेरट की तरह अम्रोहा में भी आजादी की जिद्दो जहद शुरू हुई तो हम अंग्रेज हुकुमत के खिलाफ खड़े हो जाएंगे और अपनी हुकुमत काहिन कर लेंगे इस बास से मालुम होता है कि बी अम्रोहा के खानदान में हमेशा से अपने वतन से मुहबत पाई जाती थी बी अम्रोहा ने बच्पन ही से मुल्क की तबाही देखी थी और अंग्रेजों के मजालिम की दास्तानी भी बुजर्गों से सुन रखी थी इसके नतीजे में अंग्रेज हुक्मरानों से उन्हें नफरत हो गई ये अंग्रेजी हुकूमत हमारे मुलक पर कितनी जुल्म कर रही है हमें कुछ करना होगा हाँ, हमें कुछ करना होगा इनके खिलाफ हमें ही आवाज बाबुलंद कुछ कहना होगा हाँ, हाँ कि शोहर के इंतिकाल के बाद बच्चों की निग्रानी उनके सुपुर्द हुई बी अम्मा ने इन दोनों भाईयों की तर्बियत इस धन से की कि आगे चल कर मुहम्मद अली और शौकत अली ने अंग्रेज हुकुमत को हिला कर रख दिया बी अम्मा ने अपने बच्चों की तालीम के लिए अपना जेवर भी रहन रख दिया अम्मी, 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 आज़ा, यहाँ बेटा शौकर, तुम भी आँ मुहमेद, अम्मी, मैं सुनगा आपके साथ, नहीं, मैं सुनगा अम्मी के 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 साथ, नहीं, मैं स देखो बच्चो तुम्हारे अब्बू नहीं है तो क्या हुआ मैं तो हूँ न अम्मी आपकी आखों में पानी गिर गया बच बच तुम खूब पढ़ो लिखो मुल्क का नाम रोशन करो जी अम्मी अम्मी आप देखना मैं बहुत पढ़ूँगा मैं सबसे जादा पढ़ूँगा अम्मी अप अपने जेवर बेज़ दिये मामु जान बता रहे थे मरे इन जेवरों का क्या करना मुझे अरे तुम हो ना मेरे दो-दो नगीने दो-दो नगीने एक ही है एक है तुम खूब उची तालिम लेना खूब पढ़ना और इन अंग्रेजों को मुल्क से भगा देना मैं सारे अंग्रेजों को भगा दूँगा फिर ये मुल्क अंग्रेजों से आजाद हो जाएगा आजाद हो जाएगा अम्मी जब हमारा मुल्क अजाद हो जाएगा तब क्या होगा खूब खुशाली होगी सब मिलचुल करेंगे द्रक्य करेंगे सब मिलचुल करेंगे खुशाली होगी भी अम्माद चाहती थी कि तालीम हासिल करने के बाद दोनों भाई अंग्रेजों की जालिम हुकुमत के खिलाफ जिद्दो जहिद करें और उनकी ये मुबारख खाहिश पूरी भी हुई मौलाना मुहम्मद अली और मौलाना शौकत अली जो अली ब्रादरान के तोर पर जाने जाते हैं उन्होंने कलम और जबान के जरिए अंग्रेजों के खिलाफ आवास बुलंद की भी अम्मा बराबर अपने बच्चों के साथ रही और उनका होसला पढ़ाती रही जब अली ब्रादरान जेल में डाल दिये गए अरे भीया मौहमाद दली और शौकत दली को अंग्रेजों नहीं ग्रफटार कर लिया है बहुत ही जुल्म है अबे क्या बोलने की भी आजादी नहीं है नेरे पर भाई जान अंग्रेज बड़े ताकतवर है अरे तो क्या हाथ पे हाथ धकर बैठे रहे अंग्रेजों से टकराना ठीक नहीं है अरे भीया उनकी बरापरी बिल्कुल भी नहीं कर सकते है दोनों को समझाता कर लेना चाहिए नहीं बिल्कुल नहीं गवर्मेंट ये जान ले कि अपनी तकलीफों से बचने के लिए अगर शौकत अली और मुहम्मद अली किसी ऐसी बात का इकरार कर लेंगे जो उनके मजभी एकाम या मुल्की फायदों के जरा भी खिलाफ हो तो मुझे यकीन है कि अल्ला पाक मेरे कल्ब को इतनी मस्बूती और इन सूखे जुरियों पड़े हाथों में इतनी ताकत देगा कि मैं मैं उसी वक्त उन दोनों का गला घुट दूगी या बोल रही है या बोल रही है बी अमा के इस बयान से उनकी होसला मंदी जुर्ड मजभ और वतन से गहरी महबद साफ जाहिर होती है मार्च उननिस सो चौबीस में बी अमा की तबियत खराब हो गई एक बार शौकत और मुहम्मद को देख लेती कोई बात नहीं उन्हें अम्रोहे से फौरण रामपूर लाया गया अली बिरादरान अपनी मा से मिलने के लिए रामपूर आये लेकिन अंग्रेज हुकुमत ने उन्हें रेल्वे स्टेशन पर रोप दिया महम्मद देखो रामपूर आगया कितने वक्त के बाद अम्मी जान से मिल सकेंगे हाँ शौकत भाईजान मेरा तो दिल बेताब हुआ जाता है हाँ महम्मद मेरा भी दिल बहुत ही बेता है आँ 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 यू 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 कैन नौ गो आउट हम ठुमको बाहर जाने नहीं डेटाग्टा लेकिन क्यो पिशेन हो इडर बस मां से मिलकर आ जाएंगे हम सर हमारी मां बहुत बीमार है अच्छे जब इसकी खबर बीमारी की हालत में स्टेशन आ गई काई कौन से जब्बे में है मेरी बच्चे मैं भी उनके साथ चलूँगी मैं भी उनके साथ चलूँगी अबी अम्मा आप बीमार है आप कैसे नहीं नहीं मैंने काहा ना मैं जाऊंगी मैं भी जाऊंगी अम्मा ऐसा मत करो अम्मा आप यहां बैठ जाओ इधर बैठ थोड़ी सांस लो बेटा चान खिलाफत पे दे दो चान खिलाफत पे दे दो उनकी खाहिश थी कि हिंदुस्तान की आजादी और हिंदु-मुस्लिम इत्याद को वो अपनी आँखों से देख लें आखिर बी अम्मा इसी खाहिश को लिए हुए 13 नवंबर 1924 को इस दुनिया से रुखसत हो गई बी अम्मा के पेगाम को किसी शायर ने इस तरह बयान किया है बोली अम्मा मुहम्मद अली की जान बेटा खिलाफत पे दे दो अभी आप सुन रहे थे ये कारे करम विशे सैयोजन डॉक्टर चमनारा कलाकार परवेज गोहर शमायला परवेज सुचित्रा गुप्ता नीरच्षर्मा और रक्षित्था प्लियाल बालकलाकार नमन और निशान्त धुनेंकन बटिलेंग लिंडो और शानुमुक्सीम निर्मान सैयोग तनुगुप्ता निर्मान निर्देशन वध्वनी संपादन वंदिन अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. न.I.D. भारत